दी शैम्पू करते ही ना मेरे बहुत सारे बाल झड़ते हैं। बालों में ऑयलिंग करते समय तो थोड़ा बहुत बाल झड़ते हैं, लेकिन शैम्पू के टाइम पे इतना बाल झड़ते हैं मैं क्या बताऊँ। तो गाइज़ ये प्रॉब्लम आप भी फेस कर रहे होगे। अगर आपने शैम्पू करा है तो उसके बाद आप नोटिस करते हो कि बहुत ज़्यादा हेयर फॉल आपको होता है। तो आज के वीडियो में मैं उसी के ऊपर बात करने वाली हूँ और आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि शैम्पू करने के बाद आपको किस तरीके से अपना हेयर केयर करना चाहिए ताकि आपका जो हेयर फॉल है वो कंट्रोल हो जाए। इसी के ऊपर है आज का वीडियो, तो इसके लिए आपको इस वीडियो को पूरा देखना है। चलिए शुरू करते हैं आज का और एक हेयर केयर का video. Hi everyone, welcome back to my channel. मेरा नाम है रूपा और आज के वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ after wash hair care routine. इसको आपको डेफिनेटली फॉलो करना चाहिए ताकि शैम्पू करने के बाद आपका हेयर फॉल कंट्रोल हो जाए। शैम्पू के टाइम पे तो हम नॉर्मली बहुत सारे चीज़ें ध्यान में रख के शैम्पू करते हैं ताकि हमारा हेयर फॉल कंट्रोल में रहे, लेकिन शैम्पू के बाद कुछ एक चीज़ें हम करते हैं जिससे हमारा ज़्यादा हेयर फॉल होता है। तो डेफिनेटली फॉलो this steps. चलिए देखते हैं कौन कौन सा स्टेप्स है। I am sure कि मेरी तरह आपके घर में भी इस तरीके का टॉवल डेफिनेटली होगा और मैक्सिमम लोग क्या करते हैं, गीले बालों में यही टॉवल रैपअप कर देते हैं और उसकी वजह से क्या होता है ना, इस तरीके का टॉवल बहुत ज़्यादा हार्श होता है, तो ये हमारे बालों के रूट्स को बहुत डैमेज कर देता है और उसकी वजह से ज़्यादा हेयर फॉल होता है। तो इस तरीके के टॉवल को आपको इग्नोर करना चाहिए। मार्केट में अलग तरीके का टॉवल मिलता है जो स्पेशली बालों को सुखाने के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं, तो उसी तरीके का टॉवल आपको इस्तेमाल करना चाहिए और इनको थोड़ा सा इग्नोर करना चाहिए। ये वालों के लिए आप डेफिनेटली और एक चीज़ इस्तेमाल कर सकते हो, वो है इस तरीके का सैटिन का शर्ट। ये आपके घर में हो सकता है या फिर आप मार्केट से ख़रीद के भी ला सकते हो। काफ़ी मुलायम और सॉफ्ट होते हैं और ये बेसिकली सैटिन के जितने सारे चीज़ें होते हैं ना, they are very very our hair friendly, तो बालों के लिए अच्छा होता है, काफ़ी सॉफ्ट, मुलायम और सिल्की होते हैं। तो इस तरीके का शर्ट भी आप ले सकते हो और अपने गीले बालों को रैप अप करने के लिए इनको इस्तेमाल कर सकते हो। They are very very soft and very very silky. तो जो सिल्की पार्ट है उसी को आपको लेना है और अपने बालों में रैप अप करना है। तो इससे आपके हेयर रूट्स डैमेज भी नहीं होंगे और आपके बाल सेफ़ रहेंगे। तो इसको आप ट्राई कर सकते हो। और एक चीज़ है जिसको आप ट्राई कर सकते हो, वो है आपके घर में पड़ा हुआ कोई पुराना टी शर्ट। टी शर्ट के कपड़े भी काफ़ी सॉफ्ट होते हैं, तो जो सॉफ्ट वाले टी शर्ट के कपड़े होते हैं उसी तरीके का कोई टी शर्ट आप ले लीजिए पुराना आपके घर से और उसको आप अपने बालों को रैप अप करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। टी शर्ट भी काफ़ी सॉफ्ट होता है और उसका जो फैब्रिक होता है वो भी बहुत हद तक आपके बालों को डैमेज से कंट्रोल करने के लिए हेल्प करता है। And they are very very soft, so you can also try T shirt.
सो गाइज़, अब तक तो आपने सही तरीके का फैब्रिक चूज़ कर भी लिया होगा अपने गीले बालों को सुखाने के लिए। तो जैसा कि आप देख सकते हो, मैंने यहाँ पे सैटिन का एक शर्ट लिया है ब्लैक कलर का, और इसको आपको गीले बालों में कुछ इस तरीके से रैप अप कर देना है। और उसके बाद इसको टक करने के लिए मैंने यहाँ पे एक क्लचर लिया है। ध्यान रहे कि क्लचर को आपको ज़्यादा ज़ोर से प्रेस करके नहीं लगाना है, नहीं तो आपके बाल टूट सकते हैं। अच्छा, और यहाँ पे और एक चीज़ मैं आज आप लोगों को बताना चाहूँगी कि मेरे बाल आज गीले नहीं हैं, मैं आपको सिर्फ डेमोन्स्ट्रेशन दिखा रही हूँ। और ये सारी चीज़ें नॉर्मली मैं स्टेप बाय स्टेप फॉलो करती हूँ ताकि शैम्पू करने के बाद मेरे ज़्यादा हेयर फॉल ना हो। तो कुछ इस तरीके से इसको रख देना है और उसके बाद जब बालों से थोड़ा सा पानी एकदम सोख हो जाए ना, उसके बाद आपको इसको निकाल देना है। नॉर्मली कहा यह जाता है कि शैम्पू करने के बाद जो एक्स्ट्रा पानी रहता है उसको ऐसे ही कुछ टाइम देना चाहिए ताकि वो आपके बालों से निकल जाए। और उसके बाद फिर आप कोई भी टॉवल, जिस तरीके का फैब्रिक बालों के लिए सही हो उस तरीके का कोई फैब्रिक का टॉवल लेकर आपको अपने बालों को के ऊपर रैप कर देना चाहिए। शैम्पू करने के तुरंत बाद ही कुछ चीज़ों को आपको इग्नोर डेफिनेटली करना चाहिए, बालों में इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। एक है क्लचर और दूसरा है हेयर को, मतलब शैम्पू करने के इमीडिएट बाद ही आपको अपने बालों में क्लचर का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना है और एकदम गीले बालों को आपको कोम्ब बिल्कुल नहीं करना है। गीले बालों को सुखाने के लिए बहुत सारे टूल्स अवेलेबल है। नॉर्मली आप फ़ैन चला सकते हो, सीलिंग फ़ैन या फिर टेबल फ़ैन, या फिर अगर आपके पास हेयर ड्रायर है तो ड्रायर का जो टेम्परेचर है उसको चेंज करके वार्म से कूल कर दीजिए और उसके बाद आप अपने बालों को धीरे धीरे सुखा सकते हो। इससे आपके बाल डैमेज नहीं होंगे। अब शैम्पू करने के बाद सबसे क्रूशियल टाइम तब आता है जब हमारे बाल बहुत ज़्यादा फ्रीज़ हो जाते हैं, क्योंकि इस टाइम पे हम बालों को कोम करते हैं तो बहुत सारा हेयर फॉल होता है। उससे बचने के लिए आप अपने बालों में एक अच्छा सा हेयर सीरम इस्तेमाल कर सकते हो। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो, ये वाला सीरम मैं इस्तेमाल करती हूँ। अगर सीरम नहीं लगाना है तो कुछ एक ऑयल है जो आप बालों में लगा सकते हो शैम्पू करने के तुरंत बाद। उसमें से एक है होबा ऑयल। ये होबा ऑयल एकदम लाइट वेट और नॉन स्टिकी होता है, तो आप इसको बालों में आराम से लगा सकते हो और ये आपके बालों में स्टिकी नहीं बन के नहीं रहेगा। आपके बाल जैसे सिल्की शाइनी और सॉफ्ट होते हैं वैसे ही रहेगा और ये लाइट वेट होता है तो ईजीली बालों में ब्लेंड हो जाता है। तो आप होबा ऑयल को इस्तेमाल कर सकते हो अपने बालों में। आपको अपने बालों में सेक्शन वाइज होबा ऑयल को थोड़ा सा लेना है, लेकर अच्छे तरीके से अप्लाई कर देना है। अगर आपको ऐसा फील हो रहा है कि ये थोड़ा सा ज़्यादा स्टिकी है तो आप इसके साथ थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हो। अब अगर होहोबा ऑयल नहीं है तो ये वाला चीज़ तो डेफिनेटली हर किसी के घर में होगा, दैट इज़ कोकोनट ऑयल. तो आप कोकोनट ऑयल ले लीजिए और उसके साथ प्लेन वाटर या फिर रोज़ वाटर मिला के स्प्रे बॉटल में रख सकते हो और उसको लेकर भी बालों को सेक्शन कर लीजिए। सेक्शन करने के बाद आप अपने बालों में इस तेल को लगा लीजिए। इससे आपके बाल डैमेज भी नहीं होंगे, आपके बालों में जो फ्रीजनेस है ना तो वो आराम से कंट्रोल हो जाएगा और आप बालों में केमिकल का भी आपको इस्तेमाल नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि बहुत सारे लोग बालों में जो ये हम हेयर सीरम वगैरह लगाते हैं वो लगाना इतना पसंद नहीं करते हैं, तो उस केस में आप कोकोनट ऑयल का अप्लाई कर सकते हो।
तो शैम्पू करने के बाद इतने सारे स्टेप्स फॉलो करने के बाद अब फाइनली बारी आती है बालों को कोम करने की। कोम करते टाइम पे आपको कुछ चीज़ें ख्याल डेफिनेटली रखने हैं। सबसे पहला है कि आपको अपने बालों को दो सेक्शन पे डिवाइड करना है और उसके बाद बालों को डीटैंगल करने के लिए जो कोम्ब आते हैं, मतलब बड़ी टीथ वाली कोम्ब, उसको लेना है, उससे धीरे धीरे अपने बालों को डीटैंगल करना है और उससे बालों को डीटैंगल करने के बाद आप छोटी वाली कंघी लीजिए और उससे अपने बालों को डीटैंगल कीजिए। अब जिनके बाल छोटे हैं उनको इतना ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन पहले जो जो चीज़ें मैंने बताए, बताया है वो हर किसी को डेफिनेटली फॉलो करना चाहिए। इससे आपके बाल कम झड़ेंगे जब आप शैम्पू करोगे। कोम करने के बाद आप आपके बालों आप देख सकते हो बाल एकदम फ्रीजलेस हो जाएंगे और बालों में टैंगल का जो प्रॉब्लम है वो फील नहीं होता है। नॉर्मली शैम्पू करने के बाद लोगों के बाल इसलिए ज़्यादा झड़ते हैं क्योंकि हम लोग इतने सारे स्टेप्स को फॉलो नहीं करते हैं। और एक चीज़ मैं यहाँ पे आप लोगों से कहना चाहूँगी, शैम्पू करने के बाद आपने बालों को ऑलमोस्ट सुखा लिया है और बालों में सीरम वगैरह लगा के कोम भी कर लिया है, लेकिन उसके बाद भी आप अपने बालों को तुरंत ही बांधिए मत। बहुत ज़्यादा क्लचर से या फिर क्लिप से अपने बालों को टक करके मत रखिए, ऐसे ही कुछ देर खुला छोड़ दीजिए और उसके बाद आप बालों को बांध सकते हो। और यहाँ पे और एक चीज़ मैं यही करना चाहूँगी, अभी तो विंटर आ रहा है तो इस टाइम पे क्या होता है ना कि हम लोग बालों को धूप में सुखाने के लिए जाते हैं। अब ये अच्छा नहीं होता है, आप सभी लोगों को पता है, ये बालों को डैमेज कर देता है, तो इससे थोड़ा सा बचिए और ये सारी चीज़ें फॉलो कीजिए। Thank you for watching today's video guys, bye.